sharjahpolice ने जारी की चेतावनी। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और आप देख रहे हैं uae khabar. sharjahpolice ने चेतावनी जारी की है। sharjahpolice ने गुरुवार को सोशल मीडिया पर प्रसारित एक नौकरी घोटाले के विज्ञापन के बारे में जनता को सूचित किया है। बता दें कि एक एडवर्टीजमेंट सामने आया था जिसमें सभी नेशनैलिटी के लोगों को नौकरी देने की बात कही जा रही थी। बता दें, सशस्त्र बल के जनरल कमांडर ने इस एडवर्टीजमेंट को लेकर खुलासा किया है कि ये एडवर्टीजमेंट वैलिड नहीं है, जिसके बाद पुलिस ने जनता से किसी भी जानकारी के संबंध में हमेशा उसकी आधिकारिक वेबसाइटों और सोशल मीडिया अकाउंट्स को प्राथमिकता देने की बात कही है। इसके अतिरिक्त उन्होंने आम जनता को सोशल मीडिया पर ऐसे फर्जी संदेश साझा करने के प्रति आगाह भी किया है। आपको बता दें, UAE police ने एक एडवाइजरी जारी की थी जिसके साथ कड़ी चेतावनी भी दी गई थी, जिसमें कहा गया था कि अगर कोई यूएई नागरिक और प्रवासी किसी भी दोषी नाबालिग की रक्षा करते हुए पकड़ा जाता है तो उस पर पाँच हजार दिरहम का जुर्माना लगाया जाएगा और उसे जेल भी हो सकता है। बता दें, प्रशासन की ओर से कहा गया था कि किशोर अपराधियों से निपटने के लिए संयुक्त अरब अमीरात के नए कानून के तहत कठोर दंड का सामना करना पड़ेगा। रास अल खैमा पुलिस ने एक एडवाइजरी जारी की थी जिसमें 2022 के संघीय कानून संख्या 6 के अनुच्छेद 41 की व्याख्या की गई थी। यह कानून उन नाबालिगों से संबंधित है जो या तो अपराधी हैं या अपराध के मामले में उनका नाम दर्ज है। यह एक अदालत के फैसले के खिलाफ एक अपराधी नाबालिग को शरण देने या नाबालिग को उल्लंघन करने के लिए उकसाने की सजा को रेखांकित करता है। बता दें, पुलिस ने एक उदाहरण का उपयोग करते हुए इस कानून की व्याख्या की थी और कहा था कि यदि कोई दोषी नाबालिग अपने घर से लापता पाया गया है तो उसके साथ रहने वाला व्यक्ति या अदालत के फैसले का उल्लंघन करने में उसकी मदद की करने वाला व्यक्ति को कारावास और पचास हजार दिरहम का जुर्माना उस पर लगाया जा सकता है। वहीं बता दें, dubai police ने उन मोटर चालकों के लिए कार्बन मोनोऑक्साइड जहरीले एवं घातक खतरों के बारे में भी चेतावनी जारी की थी। कार्बन मोनोऑक्साइड वही है जो अपने कारों की गति और प्रदर्शन, स्पीड एंड परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए अपने कारों में इस्तेमाल किया जाता है और इस तरह से वे अपनी सेहत खराब कर लेते हैं जो ड्राइवर्स होते हैं। बता दें, फोर्स के फॉरेंसिक साइंस और क्रिमिनोलॉजी डिपार्टमेंट के director major general Ahmed bin Gulitha ने बताया था कि इस साल कार्बन मोनोऑक्साइड जहरीले गैस के कारण अभी तक साल भर में लगभग छह लोगों की मौत हो चुकी है। उन्होंने कहा था कि ऐसे संभावित घातक घटनाएं अक्सर होती रहती हैं जब स्पीड बढ़ाने के प्रयास में कारों को उनके मालिकों द्वारा मॉडिफाई किया जाता है।
मेजर जनरल बिन गुलीथा ने कहा था कि dubai police ने एक हाल ही में किए गए स्टडी में पाया था कि आमतौर पर स्पीड बढ़ाने के लिए इंजन या ऑयल फिल्टर बदलने के बाद मॉडिफाई कारों में ऐसी डेथ इंजरी देखी गई है। आपको बता दें, dubai police या फिर sharjahpolice या फिर यूएई की पुलिस समय समय पर लोगों को आगाह करने के लिए चेतावनी जारी किया करती है, तो उस पर सभी लोगों को ध्यान देना चाहिए। तो ये थी तमाम खबर। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए uae khabar पर।